तो चलिए नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव कुमार और आज मैं आपको डिटेल से जानकारी दूंगा बीबीए और बीसीए के बारे में कि आपको इन दोनों में से कौन सा करना चाहिए और कौन सा नहीं करना चाहिए कोर्स। तो इस वीडियो में बने रहिए, तो आपको पूरे डिटेल से जानकारी दूंगा, तो समझिएगा इस वीडियो को ध्यान से। तो सबसे पहले हमारे पास जो कोर्स आता है वो आता है बीबीए। तो अगर आप लोग बीबीए करने की सोच रहे हैं तो बाई चांस आपके मन में ख्याल आया कि या फिर किसी ने बताया कि आ, भाई ये बीबीए कोर्स बढ़िया रहता है यार, कर ले इसको, तो आप किसी सोच पे निर्भर नहीं करते कि आप किसी ने बोला और आप डायरेक्ट एडमिशन ले लो। नहीं, पहले उसको खगा लो कि ये वो चीज़ होती क्या है और कैसे करते हैं और क्या क्या उसका प्रोसीजर और क्या काम आएगा वो आगे करने के बाद। कई लोग इस दुविधा में क्या करते हैं, उनको पता नहीं रहता कि क्या करना है आगे, बस किसी ने बताया ये बढ़िया कोर्स है उसके अंदर घुस जाते हैं। तो बस इस चीज़ का आप गलत मत कीजिएगा, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि आपके फ्यूचर का सवाल है बीबीए और बीसीए में से आप क्या चूज़ करेंगे। ठीक है, सबसे पहले इस वीडियो में बने रहिए। सबसे पहले बीबीए, तो बीबीए अगर आप लोग करने की सोच रहे हैं तो मेरी तरफ से 99% ज़रूर कीजिएगा, ये मैं गारंटी दे देता हूँ। और 1% आपको बताऊंगा क्यों। एक 99% इसलिए कीजिएगा कि अगर आप लोगों का बिजनेस है या आप कुछ अलग करने की सोच रहे हैं हट के एकदम, तब आइएगा। आप उससे हट के की सोच रहे हैं तब आप बीबीए में आइएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको क्या सिखाया, बिजनेस, मार्केटिंग, सेल्स, यहाँ पर तीनों दो चार से पाँच चीज़ें, छः सात आठ चीज़ें, काफ़ी चीज़, पर्सनल डेवलपमेंट, यानी कि सब कुछ सीखने को मिलता है। अगर आप लोग बीबीए करते हैं तो आपका फ्यूचर मैं 99% गारंटी लिख के दे सकता हूँ कि आपका फ्यूचर एकदम सिक्योर हो जाता है कि आप कभी भी ये मान लीजिए खाली नहीं बैठोगे। इतनी गारंटी मैं दे देता हूँ कि अगर आप लोग बीबीए कर लेते हो कभी खाली नहीं बैठोगे, हमेशा कुछ ना कुछ आपके पास लगा ही रहेगा, लगा ही रहेगा, करते जाओगे करते जाओगे, कभी भी आप फेल नहीं होगे इस काम में। अगर आप फेल भी होते हो तब भी आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें संभालने को मिलेंगी। सबसे मेन ये है कि आपको यहाँ पर संभालने को मिलेगी, जो कि आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हो उसको। बीबीए में क्या होता है कि आपके जो कोर्स होते हैं उसी हिसाब से आपको यहाँ पर बिजनेस डेवलपमेंट और मार्केटिंग से और सेल्स से, अदरवाइज पर्सनैलिटी, किस तरीके से आपको किसी बंदे से बात करनी है और किस तरीके से एक पर्पज़ रखना है और उसको किस तरीके से एक्सेप्ट करवाना है, यानी कि हर एक तरीके से यहाँ पर आपको गाइडेंस मिलती है। तो काफ़ी अच्छा कोर्स है। अगर आप लोग बीबीए करना चाहते हैं तो बीबीए मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट करिएगा, क्योंकि आपके फ्यूचर का सवाल है। तो बीबीए आपको खाली नहीं बैठाएगा, इतनी गारंटी देता हूँ। ठीक है, अब बात करते हैं बीसीए की। तो बीसीए भी उसी टाइप का है, ये नहीं है कि आपको उससे लो लेवल का कोर्स है बीसीए, नहीं, ये मान लीजिए उसी के साथ एकदम चलने वाला, बराबर के टाइप चलने वाला कोर्स है। ये मान लीजिए बीबीए और ये बीसीए है, तो एक साथ चलते हैं दोनों कोर्स और काफ़ी अच्छे कोर्स माने जाते हैं। तो बीसीए कोर्स में क्या होता है, बीसीए कोर्स में आपको कंप्यूटर से रिलेटेड सिखाया जाता है, यानी कि अगर आप लोगों को कंप्यूटर में इंटरेस्ट है बाय the way, या फिर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में इंटरेस्ट है, या आपको कुछ अलग हटके, एकदम हटके बोलते हैं ना, उस तरीके का करने का एक शंका है, एक दिमाग में कीड़ा है कि कुछ यूनिक करूँगा अलग एकदम, तो आप मेरे हिसाब से बीसीए कीजिएगा। क्यों? इसमें क्या होता है कि आपको नई नई चीज़ें सिखाई जाएंगी कि किस तरीके से एक सॉफ्टवेयर को किस तरीके से की के द्वारा किस तरीके से क्या किया जाता है। यानी कि जब हम कोई ऑफिस मान लेते हैं, ऑफिस 2007 है, हम इसको इसको इंस्टॉल नहीं कर सकते विदाउट की, तो किस तरीके से वो की एक्सेप्ट करवाई जाती है ये देखिएगा, किस तरीके से बनाई जाती है कि वो 2007 के अंदर ही वो की क्यों काम करती है, 2010 के अंदर क्यों नहीं काम करती, 2010 के अंदर यानी कि एम एस ऑफिस जो भी होता है। तो ये होता है किस तरीके से आपको वो चीज़ बनानी है और बार कोड कैसे बनाते हैं। जैसे कि बार कोड में एक स्कैन करते ही पता चल जाता है कि क्या से क्या हो गया, किसी के भी मोबाइल में पैसे डालने हैं तो बार कोड से चले जाते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें आपको सिखाई जाती हैं और जैसे जैसे आप यहाँ पर सीख लेते हो उसके बाद आपकी जो जॉब वगैरह या प्लेसमेंट वगैरह वो हंड्रेड परसेंट हर एक बड़ी कंपनी आपको रख लेगी, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सबसे टॉप लेवल के कोर्स माने जाते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, आपके लिए मैं और भी जानकारी लेके आता रहूँगा। तो फिर मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, मुझे दीजिए अलविदा। मेरा नाम गौरव कुमार, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा।